हेलो गाइज बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस यूटूब चैनल पर आज मैं आपके लिए बहुत ही सांदर हो जब इस वीडियो लेका आया हूँ वीडियो के इसकिप रद कीजएगा मेरे साथ लास्ट तक बने रहे हैं सपोज आप नया यूटूबर हो आपके पास उतने अच्छे माइक नहीं है आप फोन से रिकॉर्ड करते हो तो जब भी आप रिकॉर्ड करते हो आपका ओडियो क्वालेटी बेटर नहीं होता है तो आज मैं इसी टॉपिक पर बात करूंगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं कैस मैं आपको सबसे पहले तो कुछ सेंपल दिखा देता हो मेरे पुराने वीडियो के जिसमें ओडियो क्वालिटी एकदम वेकार आते थे और आभी के तो करना के हैं बहुत ही सिंपल सी बा आज़े वह कैप्चर हो जाएंगे पास सेकेंड रुकने के बाद आप वीडियो में बोलना शुरू करो वीडियो सुट करने के बाद कोई भी नॉर्मल एक MP3 कंवर्टर एप डाउनलोड कर लिजे उसमें आप वीडियो का MP3 में कंवर्ट कर लिजे उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर कैसे करना है सबसे पहले आप audio city आप को इंस्टाल कर लिजे इस्टाल होने के बाद open कर लिजे आप जो वीडियो सुट किये थे उसका audio अपने laptop में load कर लिजे load करने के बाद audio city को open किजे open करने के बाद आपको left side upper में आपको file का option मिलागे file में जाके open का होगा उसमें open करके उस folder को select कर लिजे select करने के बाद उस audio को लिए इसके बाद क्या करना है देखें आपको mouse का left button क्लिक करना है और जो मैंने आपको पहले बताया थे जो पास second का जो gapping छोड़ना है उसको आप select कर लिजे select करने के बाद effect में के noise reduction का option आ रहा है उस पर click कीजे उस पर click करने के बाद देखेगा get noise profile उस पर click कर लिजे उस पर click करने से क्या होगा जो भी आपको background में noise है वो audio city app capture कर लेगा मतलब deduct कर लेगा उसके बाद क्या करना है आपको keyboard पे control plus all दबाना है मतलब पूरा select कर लेना है उसका फिर से आपक just up click कर दीजे उसका जितना भी देखिया आपका noise background में हड़ी आएगा अगर फिर भी नहीं हट रहा है तो आप इसको दो से तीन बार कीजे आपका जितना भी background का noise है वो हड़ी आएगा तो guys अगर यह वीडियो आप लोग को पसंद आया तो जरूर से जरूर से शेर कीजे औ तो इस वीडियो का यहीं पर समाप्त करते हैं जय ही जय वावाव